हेलो फ्रेंड, नमस्कार। कुक विद Sneha पर आपका स्वागत है। आज हम आपको बहुत ही अच्छी टिप एंड ट्रिक्स बताएंगे। हमारा आपने एक वीडियो बहुत पसंद किया था जिसमें हमने खराब गुड़ को सही करने का तरीका बताएं, पर क्यों ना ऐसा आप करें कि आपका गुड़ खराब होने से पहले ही आप उसे ठीक ढंग से रखें ताकि आपका गुड़ खराब ना हो। अगर गुड़ खराब हो जाता है तो कैसे ठीक करें वो तो मैंने बताया है आपको, और उसका लिंक भी मैं आपको दे दूंगी। पर हम गुड़ लेते समय कुछ चीज़ों को ध्यान रखें तो हमारा गुड़ कभी ख़राब नहीं होगा। जैसे ये गुड़ है हमारा, हमने लिया है, और ये गुड़ हमारा छोटे आकार का है, आपको दिख रहा होगा इसका कलर डार्क है। ये चॉकलेटी टेस्ट का होता है, छोटा छोटा। ये कभी ख़राब नहीं होता क्योंकि ना तो ये गुड़ कच्चा होता है, पूरी तरह पका के तैयार किया गया होता है। ये अस्सी रुपये किलो होता है। इसे आप किसी भी तरह से स्टोर कर सकते हैं, पर ध्यान रखें ये गुड़ है जो कच्चा गुड़ है। अक्सर हम चटनी वगैरह बनाने के लिए लेते हैं तो गुड़ लेते समय आपको एकदम लाइट कलर का गुड़ नहीं लेना चाहिए, डार्क लेना चाहिए। पर डार्क में देखिए ये एकदम कच्चा है और आसानी से टूट जाता है। पर इस गुड़ को अगर आप लें तो, तो आपको स्टोर करने के लिए कुछ तरीके हैं जो फॉलो करना पड़ेगा जिससे आपका गुड़ सेफ रहे। पर अगर आप पके गुड़ ले रहे हैं तो आप एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख सकते हैं, गुड़ कभी नहीं खराब होगा। ये मेरा दो साल पुराना गुड़ है। पुराने गुड़ जो हैं आयुर्वेदिक नुस्खे इससे बहुत सारे बनते हैं, इसलिए पुराने गुड़ प्रयोग में लाए जाते हैं। ये दो साल पुराना है, देखिए अभी भी पूरी तरह से सूखा है। इसे रखने के लिए मैंने कोई तरीका नहीं अपनाया, डायरेक्ट इसे हमने एक डब्बे में प्लास्टिक के रख दिया और ढक्कन लगा दिया। है ना यूनिक सी टिप्स। लेते समय ध्यान रखें। पर अगर हमने कच्चा गुड़ लिया है तो हमें क्या करना चाहिए, इसके लिए हमने लिया है दालचीनी का पाउडर, जो हमारे गुड़ के टेस्ट को तो इन्हेंस ही करेगा, साथ ही साथ कीड़े लगने से बचाएगा। गुड़ अक्सर हम यूज़ करते हैं चाय में या किसी रेसिपी को बनाने में, या वैसे भी पानी के साथ यूपी में तो लोग गुड़ लिया करते हैं। तो इस तरह से हम गुड़ को तोड़ लेंगे और तोड़ने के बाद इसमें लौंग का पाउडर आपके पास हो तो डाल दीजिए या दालचीनी का, जिससे इसमें बहुत अच्छी स्मेल आएगी और आपका मॉइस्चर जो होगा गुड़ में ख़त्म हो जाएगा और आपका गुड़ हमेशा ऐसे ही ड्राई पड़ा रहेगा। मैं अक्सर ये टिप्स अपनाती हूँ और इसे कांच के बोतल में रख देती, क्योंकि जो कच्चा गुड़ है मैं अक्सर खाने में नहीं यूज़ करती। कभी-कभी चटनी वगैरह बनाना होता है या गुड़ की रेसिपी बनाती हूँ तब इस कच्चे गुड़ का इस्तेमाल करती हूँ।
पर देखिए, अगर आप नहीं रखेंगे इस तरह से तो ये गुड़ जो है हमारा इस तरह से काला हो जाएगा और धीमे धीमे पूरी तरह खराब हो जाएगा, जिसे हमने ठीक करने का भी आपको तरीका बताया है। उस वीडियो को लोगों ने बहुत पसंद किया और उसका लिंक भी मैं आपको दे दूंगी, पर उसे फिर से रिन्यू करने में यानी नया बनाने में काफ़ी समय और गैस की बर्बादी और टाइम, थोड़ा गुड़ भी ज़्यादा वेस्ट हो जाता है। तो इससे बचने के लिए जब हम गुड़ लाएं, कच्चे गुड़, तब क्या करें? कुछ लोग कहते हैं कि न्यूज़पेपर में लपेटना चाहिए, पर न्यूज़पेपर में तो आप जानते हैं जो उसकी इंक है वो नुकसान करती है, तो इसलिए अवॉइड करिए। आप कभी भी न्यूज़पेपर में कोई भी सामान, सब्ज़ी वगैरह बिल्कुल नहीं यूज़ कीजिए, यानी खाने की चीज़ें। अक्सर यूट्यूबर्स बोलते हैं कि कोई भी रसोई बनाइए, तेल एब्जॉर्ब करना है तो आप इसमें अपना न्यूज़पेपर लगा लीजिए, या आपको कोई चीज़ स्टोर करनी है सब्जी वगैरह तो न्यूज़पेपर लगा लीजिए। पर ये गलत तरीका है, कभी मत करिएगा। जो उसमें इंक होती है उससे कैंसर होने की संभावना होती है और वो ब्रेन को भी काफ़ी इफ़ेक्ट करती है। इसलिए देखिए, कच्चे गुड़ रखने का और एक बहुत इजी तरीका है। आपने रैप किया और नीचे भी इसमें आपने टिश्यू पेपर लगा दिया, और बहुत ज़्यादा टिश्यू पेपर ख़राब नहीं होगा। आप एक टिश्यू पेपर को फाड़ लीजिए और जितना गुड़ आप लपेट सकें उसमें लपेट दीजिए। जैसे गुड़ का ये बड़ा सा टुकड़ा है तो इसमें एक से डेढ़ गुड़ के टुकड़े हम लपेट पाएंगे, और अगर छोटा गुड़ हो तो तीन चार भी आप लपेट सकते हैं। तो इस तरह से जब हम लपेट के रखेंगे तो इसमें हवा नहीं लगेगी। अगर मॉइस्चर होगा तो ये हमारा जो न्यूज़पेपर, सॉरी जो पेपर है, टिश्यू पेपर, वो एब्जॉर्ब कर लेगा। और ये तरीका जब आप गुड़ लाएं मार्केट से तभी अपनाएं, ताकि जब सीज़न में हम गुड़ लेते हैं तभी ये इस तरह के से कर लेंगे तो ये पूरी साल क्या दो साल भी आपका गुड़ एकदम फ्रेश बना रहेगा। है ना यूनिक सी टिप्स। अगर आप अभी भी गुड़ में ये तरीका नहीं अपनाए हैं तो फ़ौरन इस तरीके से अपने गुड़ को सेव कर लीजिए। दोनों में से जो तरीका अच्छा लगे वो आप कर सकते हैं। जब ज़्यादा गुड़ आपको स्टोर करना है तो टिश्यू पेपर से कर लीजिए और इस तरह से स्टील के डब्बे में करिए। पर अगली टिप्स है हमारी, जैसे डिब्बा आप जानते हैं स्टील का अक्सर लूज़ होता है, तो जो सिंपल स्टील के डिब्बे होते हैं वो लूज़ होते हैं, तो उसके लिए ध्यान रखिए कि आपको इसे ढक्कन को टाइट करना है, नहीं तो एयर चली जाएगी तो आपका बिल्कुल ख़राब हो जाएगा कोई भी सामान। है ना यूनिक सी टिप। जैसे बैग आते हैं, कैरी बैग सामान के बहुत से, और आपके घर में वेस्ट पड़े रहते हैं, तो आपको एयर टाइट कंटेनर इस पुराने से अपने स्टील के डब्बे को बनाना है तो आप काट लीजिए इस तरह से और इसके दो टुकड़े का आप यूज़ कीजिए, यानी एक के नीचे दूसरा भी है, दो फोल्ड है, जिसे एकदम अच्छे से एयर टाइट कंटेनर ये बन जाएगा। इस तरह से डालिए और ऊपर से ढक्कन लगा दीजिए। आप चाहें तो इसी तरह से भी इसे छोड़ सकते हैं, पर देखने में थोड़ा सा बुरा लगता है। देखिए मैंने ढक्कन पकड़कर उठा लिया, इसे नीचे से नहीं पकड़ा तो भी ये नहीं खुल रहा है। पर आप जब ढीला रखे थे तो उसमें चाहे दालें रखिए, चावल रखिए, कोई भी सामान रखिए तो ख़राब हो जाता है। इसके लिए देखिए फिर हम इस तरह से रखेंगे और तो हमारा जो डिब्बा है वो तो यूज़ ही होगा, साथ इसमें रखी चीज़ें भी ख़राब नहीं होंगी। कभी-कभी लोग ढक्कन ढीला होने के कारण इसे वेस्ट समझकर हटा देते हैं, या स्टील के डब्बे के ढक्कन फट जाते हैं तो भी हम उसका यूज़ नहीं कर सकते। पर इस तरह की टिप्स हम जब फॉलो करते हैं तो फटे हुए ढक्कन वाले डिब्बे भी हम यूज़ कर सकते हैं। है ना यूनिक सी टिप्स। इस तरह से आप वेस्ट डब्बों का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे फिर फटाफट हम काट लेंगे। आपको मैं ठीक से अभी काट के नहीं दिखा पा रही हूँ क्योंकि कैंची हमारी काफ़ी बड़ी है। पहले हम रफ तरीके से इसे काट लेते हैं, फिर इसका फाइनल टच आपको देंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरा पहले वाला वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा क्योंकि आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अब हमने इसे ट्रिम करने के लिए छोटी वाली कैंची ली है जिससे ये बाहर से अच्छे से पूरी तरह से फिनिश हो जाए और आपको भी अच्छा लगे, देखने वाले भी कह ना सकें कि ये आपने किस तरीके से अपने रसोई को ऑर्गेनाइज़ किया है, इसलिए मैंने इस तरह से किया है। उम्मीद है आपको हमारी ये टिप्स ज़रूर पसंद आती हैं और पसंद आए तो शेयर कीजिएगा ताकि और लोगों को भी इसका फ़ायदा मिल सके।